रेडी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भाजपा के राष्ट्रीय अधिवेशन को संबोधित करते हुए जिस तरह एक बार फिर यह कहा कि भाजपा अपने बलबूते 370 सीटें जीतेगी और राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन यानी राजग 400 से अधिक सीटें हासिल करेगा, उससे यह स्पष्ट है कि वह आत्मविश्वास से भरे हैं और तीसरी बार सत्ता में वापसी को लेकर सुनिश्चित हैं। मौजूदा स्थितियों में मोदी का तीसरी बार सत्ता में लौटना इसलिए आसान दिख रहा है क्योंकि विपक्ष बिखरा हुआ है और उसे नेतृत्व दे सकने वाली कांग्रेस अपनी रीति-नीति तय नहीं कर पा रही है। कुछ समय पहले जो आईएनडीआईए भाजपा का मुकाबला करता दिख रहा था, वह बिखराव और टूट-फूट से ग्रस्त है। यह ठीक है कि राहुल गांधी प्रधानमंत्री मोदी के प्रति हमलावर हैं और वे कई समस्याओं का भी जिक्र कर रहे हैं, लेकिन वह यह बता सकने में सक्षम नहीं हो पा रहे हैं कि उनके पास इन समस्याओं का समाधान क्या है। कांग्रेस की एक अन्य समस्या यह भी है कि उसके नेताओं और कार्यकर्ताओं के लिए यह समझना मुश्किल हो रहा है कि पार्टी की विचारधारा क्या है। इन स्थितियों में आम चुनावों की घोषणा के पहले ही यह वातावरण निर्मित हो रहा है कि भाजपा का फिर से सत्ता में लौटना मुश्किल नहीं। प्रधानमंत्री मोदी ने राष्ट्रीय अधिवेशन को संबोधित करते हुए जिस तरह अपने कार्यकर्ताओं को यह संदेश दिया कि वह सरकार की योजनाओं और उपलब्धियों से आम जनता को अवगत कराएँ और उनका भरोसा जीतें, उससे यह भी स्पष्ट है कि वह अनुकूल माहौल के बावजूद कोई कोर-कसर बाकी नहीं रखना चाहते। मोदी ने पिछले दस साल के अपने कार्यकाल की प्रमुख उपलब्धियाँ गिनाते हुए यह भी कहा कि तीसरी पारी में कई क्रांतिकारी फैसले लिए जाएँगे। हालाँकि अभी तक ऐसे कोई स्पष्ट संकेत नहीं हैं कि संभावित क्रांतिकारी फैसले कौन से होंगे, लेकिन पिछले दस वर्षों का।
मोदी सरकार का अनुभव यही बताता है कि तीसरे कार्यकाल में देश की दिशा और दशा में निर्णायक बदलाव लाने वाले फैसले लिए जाएँगे। भारत को एक विकसित राष्ट्र बनाने के लिए ऐसे फैसलों की आवश्यकता भी है। इससे इनकार नहीं कि पिछले दस सालों में अनेक क्षेत्रों में महत्वपूर्ण कार्य हुए हैं, लेकिन इसकी भी अनदेखी नहीं की जा सकती कि अभी काफ़ी कुछ किया जाना शेष है। निश्चित रूप से प्रधानमंत्री का यह कहना सही है कि उनके कार्यकाल में जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद तीन सौ सत्तर हटाने का बड़ा और साहसिक फैसला हुआ तथा राम मंदिर निर्माण की सदियों पुरानी आकांक्षा पूरी हुई। भले ही राम मंदिर का निर्माण सुप्रीम कोर्ट के आदेश से हुआ है, लेकिन इतनी शीघ्र निर्माण इसलिए संभव हो पाया क्योंकि केंद्र में मोदी सरकार थी। प्रधानमंत्री ने अपनी सरकार की उपलब्धियाँ गिनाते हुए यह भी कहा कि उनके कार्यकाल में कोई घपला घोटाला नहीं हुआ। उनका यह कथन सत्य है, लेकिन यह भी एक सच्चाई है कि निचले स्तर पर भ्रष्टाचार जस का तस बना हुआ है। उत्तराखंड में चार धाम यात्रा के दृष्टिगत यात्री सुविधाएँ विकसित करना समय की मांग है। यात्रा मार्ग पर यात्री सुविधाएँ विकसित करने से यात्रा न केवल सुगम और सरल होगी, बल्कि पर्यटन और तीर्थाटन को भी गति मिलेगी। चार धाम यात्रा पर प्रतिवर्ष लाखों श्रद्धालु पहुँचते हैं। गत वर्ष रिकॉर्ड संख्या में पचास लाख से अधिक। स्टॉप।